नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छे बुक के बुक के बारे में। कॉस्मोस पब्लिकेशन का ये बुक है, इसके लेखक है Mahesh Kumar Barnwal और ये NCERT का सार संग्रह है, जहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट कवर किए गए हैं वन लीनियर के फॉर्म में। अगर आपने लूसेंट को अच्छे से देख लिया है तो ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होने वाला है। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। इस बुक की विशेषताओं को मैं बताऊंगा और मैं बताऊंगा कि आपको इस बुक को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, किनके लिए ये बुक उपयोगी होगी और इस बुक का जो मटेरियल है, कंटेंट है, वो किस तरह से दिया हुआ है, सभी कुछ मैं बताऊंगा आप लोग को। तो दोस्तों ये बुक मुझे बहुत ही अच्छा लगा, NCERT सार संग्रह। इसमें क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक के जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सभी को कवर किया के कभी कवर किया गया है, ठीक है ना। और यहाँ देखिएगा टॉपिक वाइज इनको कवर किया गया है। ये टॉपिक वाइज रिवीजन नोट्स है, ध्यान दीजिएगा। अगर आप थ्योरी बेसिक जानते हैं तो ये रिवीजन नोट्स बहुत बेहतर हो सकता है, ठीक है। इससे हर एक टाइप के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे और इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपको वन डे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। जैसे कि ये बुक यूपीएससी के लिए उतना उपयोगी नहीं है, ये बुक आपको बीपीएससी में काम कर देगा, जेपीएससी में भी काम कर देगा और जो एसएससी एग्ज़ाम होते हैं, जो रेलवे एग्ज़ाम होते हैं, उनके लिए ये बुक उपयोगी साबित होगा, क्योंकि इसमें हर एक क्वेश्चन को कवर किया गया, ऐसा कुछ भी नहीं बचेगा इसमें जो आपके एग्ज़ाम में छूट जाए, ठीक है ना। तो बहुत अच्छा बुक है, ध्यान दीजिएगा। ये सीरीज नंबर पंद्रह है, दो हज़ार इक्कीस का एडिशन है और इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करें तो इसका प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ चार सौ चालीस रुपये। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसके अन्य बुक के बारे में तो इसके अन्य बुक भी आते हैं टॉपिक वाइज है, तो इनको भी आप ले सकते हैं। और इसके लेखक के बारे में अगर बात करें तो इसके लेखक को आप देख सकते हैं कि ये Mahesh Kumar Barnwal है, जिन्होंने 1997 में उन्नीस सौ संतानवे में सिविल सेवा एग्जाम को निकाला था और अभी वो पुडुचेरी पुलिस सेवा में एसएसपी के पद पर कार्यरत है, ठीक है ना। तो ये एक अच्छे पोजीशन पर है और ख़ुद भी इन्होंने सिविल सेवा का एग्ज़ाम निकाला हुआ है, ठीक है। देखिएगा इनकी बुक को देखिएगा, कंटेंट को मैं पहले दिखाता हूँ, विषय सूची को दिखाता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आप देखिएगा तो सबसे पहले इन्होंने भारतीय अर्थव्यवस्था दिया है। भारतीय अर्थव्यवस्था को इन्होंने कवर किया है, इकसठ पेज में कवर किया है भारतीय अर्थव्यवस्था को। उसके बाद भारतीय भूगोल दिया हुआ है एक से लेके इक्यावन पेज में। फिर उसके बाद भारतीय भूगोल, विश्व भूगोल दिया हुआ है बावन से इक्यानवे पेज में। उसके बाद आप देखेंगे तो पर्यावरण दिया हुआ है, पर्यावरण दिया हुआ है। उसके बाद विज्ञान दिया हुआ है, विज्ञान में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कवर किया गया है। उसके बाद रसायन विज्ञान, उसके बाद जीव विज्ञान, तीनों आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। उसके बाद जो पार्ट ई है उसमें साइंस और टेक दिया गया है। उसके बाद इतिहास दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे तो मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत, ठीक है। सबसे पहले प्राचीन भारत दिया हुआ है, उसके बाद मध्यकालीन, उसके बाद आधुनिक। उसके बाद अगर बात करें तो इकोनॉमिक्स दिया हुआ है, कंप्यूटर दिया हुआ है, खेलकूद दिया है, पुरस्कार दिया हुआ है और विविध दिया हुआ है, ठीक है। ये आपको दिख रहा होगा। आगे देखिएगा तो सबसे पहला टॉपिक है अर्थव्यवस्था, ठीक है। सबसे पहला टॉपिक क्या है? अर्थव्यवस्था। अर्थव्यवस्था में अगर आप देखें यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन अर्थव्यवस्था का। देखिए क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन पूछा है, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो कोलकाता में 1774 में। तो इंडियन पॉलिटिक्स को भी इन्होंने टॉपिक वाइज बांटा है। जैसे सबसे पहले इन्होंने क्या दिया है, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, संविधान का भारत में कैसे विकास हुआ उसको सबसे पहले इन्होंने बता दिया है, ठीक है। जहाँ टेबल देना है वहाँ टेबल इन्होंने दिया है, जहाँ फ्लो चार्ट देना है फ्लो चार्ट भी दिया है। तो वन लीनियर का ये बहुत अच्छा बुक है, इनका फ्लो चार्ट बहुत अच्छा है, टेबल भी इनका बहुत अच्छा है, ठीक है। अब यहाँ देखिए बॉक्स में क्वेश्चन तो दिया है, साथ में बॉक्स में जो अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो भी कवर कर दिए इन्होंने। तो कुछ भी ऐसा बचेगा नहीं जो आपको इस टॉपिक से छूट जाए। मैंने खुद भी देखा है, पढ़ के देखा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपका छूटे इस टॉपिक से। तो सारा कुछ इन्होंने कवर किया है वन लीनियर के फॉर्म में और बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने बताया हुआ है, ठीक है। तो ये तो सिविक्स हो गया। सिविक्स में आपको ज़्यादातर फ्लो चार्ट और टेबल देखने को मिलेंगे। जैसे ये देखिए संविधान के भाग को कैसे इन्होंने डिवाइड किया, भाग एक, ये तो अन्य बुक में भी आपको देखने को मिल जाएगा सेम इसी तरह, तो इसमें कुछ नया बात नहीं है। चलिए मैं आगे आप लोगों को दिखाता हूँ। मतलब ये बुक दोस्तों बहुत अच्छा लगा, कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है जो आपका बचेगा, हर एक टॉपिक को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है। प्रिंटिंग भी बहुत अच्छा है इनका। अगर देखिए जहाँ मैप देना है, जहाँ फिगर देना है, वहाँ फिगर और मैप दिया हुआ है इन्होंने, और फिगर जो है इनका बहुत क्लियर है। मैं आपको दिखा पा दिखा दिख रहा होगा आपको तो बताइएगा, फिगर बहुत ज़्यादा क्लियर है, एक एक पॉइंट आपको बहुत क्लियर है दिखता है इनके बुक में। अगर हम मैप के बारे में बात करें, जो आगे चल के देखिएगा मैप इन्होंने दिया हुआ है हर एक टॉपिक को समझाने के लिए, जैसे नेशनल पार्क को समझाना है, देखिए इनका मैप देखिए, ये शायद वर्ल्ड मैप है जिसमें कॉन्टिनेंट को ये बता रहे हैं, ठीक है। तो ये मैप बहुत अच्छा है और ज्योग्राफी में इनका फिगर बहुत अच्छा दिया है इन्होंने, फिगर के माध्यम से समझाने का कोशिश किया है इन्होंने, ठीक है। हर एक चीज़ को फिगर के माध्यम से समझाने का कोशिश किया है। तो दोस्तों ये बुक मुझे बहुत अच्छा लगा, हर एक टॉपिक को। जैसे ये देखिए, ये समझाया जा रहा है कि जो वायुमंडल के जो लेयर होते हैं वो कितने पार्ट में विभाजित किए जाते हैं, कैसे कैसे विभाजित है, सभी कुछ को बताया गया है, ठीक है। तो बहुत अच्छा दोस्तों ये बुक है। देखिए यहाँ पे भी एक चट्टान के बारे में बताया गया है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ जो मैप दिए हैं ना वो कैसे किस प्रकार के मैप दिए हुए हैं, ठीक है। इसमें दिक्कत ये है कि आपको जैसे ज्योग्राफी शुरू होगा तो वन पेज नंबर से शुरू होगा, तो आपको थोड़ा खोजना होगा, ठीक है। आपको थोड़ा खोजना होगा कि, कि भारत का ज्योग्राफी पहले दिया होगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी शायद बाद में दिया है, पहले आपको भारत का ही ज्योग्राफी मिल जाएगा देखने को। खनिज हो गया, यहाँ देखिएगा आप टेबल बहुत अच्छे अच्छे दिए हुए हैं यहाँ पे, कृषि हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, ठीक है। अगर हम बात करें झील यहाँ हो गया। उसके बाद ये देखिए भारत की जलवायु का मैप दिया हुआ है, भारत की नदियों के बीच में मैप है, जहाँ पे एक एक नदी क्लियर दिख रहा है मैप में, ठीक है। मैप का इन्होंने कभी नहीं रखा हुआ है। इनका ज्योग्राफी का जो बुक आता है Mahesh Kumar Barnwal का, वो अच्छा बुक आता है, मैंने देखा है, वो बहुत अच्छा बुक आता है। बट इस बुक से भी काम चल जाएगा आपका। इस बुक में भी मैप बहुत अच्छा दिया है। जैसे ये देखिए नेशनल पार्क दिया हुआ है, उद्यान दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखिएगा बायोडाइवर्सिटी हर एक स्टेट में, जैसे जम्मू कश्मीर में है तो कितने हैं, एक दो तीन है, क्या क्या नहीं, क्या क्या नाम है स्टेट के साथ। तो ये मैप, ऐसा मैप मैंने आज तक देखा नहीं था किसी बुक में, जो भी बुक मैंने फॉलो किया है। तो ये मैप मुझे बहुत अच्छा लगा, इनका मैप देने का तरीका बहुत अच्छा है। और यहाँ नीचे में एक नोट भी इन्होंने दिया है, हर एक पेज में नीचे में आपको नोट इंपॉर्टेंट पॉइंट भी दिया हुआ है। तो ऐसा कुछ भी नहीं बचेगा जो आपका बच जाएगा। देखिए मैप, इनका मैप जो है बहुत ज़्यादा क्लियर है, तो इस बुक में आपको मैप भी देखने को मिलने वाला है। एक ही बुक में आपको मैप भी देखने को मिल जाएगा। ज्योग्राफी अगर आप पढ़ते हैं तो मैप ज़रूरी है, ठीक है। एक कमी मुझे इस बुक में ये लगा कि अगर आप बायोलॉजी देखते हैं तो बायोलॉजी में फिगर नहीं दिया हुआ है, कोई भी फिगर आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप रट सकते हैं, याद कर सकते हैं, तो ये बुक आपके लिए बेहतर साबित होने वाला है, क्योंकि हर एक पॉइंट है आपको कवर किया गया है एक ही बुक के अंदर। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। बुक दोस्तों, दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगा। अब सवाल ये है कि बुक कहाँ से आपको मिलेगा, तो ये बुक आपको अमेजन से मिल जाएगा, स्नैपडील से मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट से मिल जाएगा। देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने बताया है कि ये बुक कहाँ से मिलेगा, और यह क्यूआर कोड भी इन्होंने दिया हुआ है। इस क्यूआर कोड को स्कैन कीजिएगा तो भी आपको पता चल जाएगा। और अगर हम बात करें, मैंने इस बुक को कहाँ से लिया, मैंने इस बुक को लोकल मार्केट से लिया, जहाँ पे मुझे दो सौ बीस रुपये में ये बुक मिल गया, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिला। मेरे यहाँ थोड़ा ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है, अगर आपके यहाँ फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलता है तो आप इसे ले सकते हैं, नहीं तो आप ऑनलाइन ले लीजिए। ऑनलाइन मुझे ट्वेंटी फोर परसेंट डिस्काउंट मिल रहा था इस बुक पे, ठीक है। तो दोस्तों बुक अच्छा है, सीरीज नंबर फिफ्टीन है, दो हज़ार इक्कीस का एडिशन, Mahesh Kumar Barnwal लेखक है। पब्लिकेशन क्या है, कॉस्मोस पब्लिकेशन। इस पब्लिकेशन की सभी बुक मुझे बहुत अच्छी लगती है, तो इस बुक को आप ज़रूर परचेज कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो आपने अंत तक देखा इसके लिए thank you. अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, thank you.